Hey everyone, welcome back to my YouTube channel science learning academy. मैं हूं आपके एजुकेटर neha saini। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूं new topic why red light is used for signal and danger. कि Signal और danger के लिए Red light क्यों यूज़ की जाती है। आप सभी ने देखा होगा जो सिग्नल्स होते हैं या जो भी साइंस बने होते हैं danger के, वहाँ पे Red light या फिर रेड कलर से लिखा जाता है। क्यों क्यों ऐसा होता है? तो ये जो टॉपिक है बेसिकली आपका class 10 का टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है कि why, why red light is used for signal and danger, ठीक है, उसका आंसर भी आपको मिलेगा। और इसके साथ साथ ये बहुत Competitive Exams में जैसे कि ICMR के अंदर और नीट यूजी में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। Okay, so red colour is always used for danger signal. Red colour जो होता है वो यूज़ किया जाता है danger Signal के लिए। क्यों? क्योंकि जो रेड कलर होता है उसकी क्या होती है, लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है। क्या ज़्यादा होती है उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, फ्रीक्वेंसी कम होती है और लीस्ट स्कैटर्ड होता है। बेसिकली स्कैटरिंग और वेवलेंथ में क्या रिलेशन होता है? स्कैटरिंग और वेवलेंथ क्या होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। जो वेवलेंथ है वो 1/4 होती है आपकी स्कैटरिंग के, यानी कि स्कैटरिंग और वेवलेंथ में आपका क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है। अगर स्कैटरिंग ज़्यादा है that means wavelength आपकी क्या होगी, कम होगी। अगर वेवलेंथ ज़्यादा है तो स्कैटरिंग क्या होगी, कम होगी, ठीक है। तो स्कैटरिंग का मतलब क्या होता है, स्कैटरिंग कम होने की वजह से रेड कलर को हम यूज़ करते हैं फॉर danger या सिग्नल्स के लिए। देखो, जब किसी चीज़ की ज़्यादा वेवलेंथ है और स्कैटरिंग कम है, स्कैटरिंग कम का मतलब क्या है कि, अ, मान लो कोई ऐसी कंडीशन है जैसे कि, अ, अ, रेन हो रही है, फोग हो रहा है, डस्ट है, ठीक है, और बहुत लंबे रास्ता है, तो बहुत दूर से भी हम क्या कर सकते हैं, अगर कोई भी लाइट पड़ेगी किसी भी ऑब्जेक्ट पे तो बहुत दूर से भी हम उसको अपनी आँखों से देख सकते हैं, ठीक है। तो Signal जो होते हैं इसी वजह से रेड कलर के बनाए जाते हैं, क्योंकि रेड कलर में क्या है, लॉन्ग वेवलेंथ होने की वजह से जो स्कैटरिंग है वो कम होती है। That means scattering का मतलब क्या है कि जो पार्टिकल्स है, जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, उनको क्या करेगा वो बहुत कम स्कैटर करेगा और आपको एकदम से दिखाई दे जाएगा सामने बोर्ड कि danger का बोर्ड है या Signal का जो भी वहाँ पे लगा रखा है, ठीक है। सो इसलिए यूज़ किया जाता है आपका red colour for signals and dangers, ठीक है। सो ये देखो क्वेश्चन आया हुआ है 2019 के अंदर इसी से रिलेटेड कि red colour is used for signal because it has, क्या होता है रेड कलर में, जो कि हम रेड कलर को यूज़ करते हैं सिग्नल्स के लिए, उसकी हाई फ्रीक्वेंसी होती है, लॉन्ग वेवलेंथ होती है, हाई इंटेंसिटी होती है या लो रिफ्लेक्शन होता है। So the correct answer is high wavelength, ठीक है, या लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होती है इसकी, इस वजह से इसको यूज़ किया जाता है सिग्नल्स में, जिससे हम दूर से भी जो Signal है, जो danger का साइन है, उसको देख सके। और लॉन्गेस्ट वेवलेंथ होने की वजह से स्कैटरिंग कम होती है, that means number of particles भी जो स्कैटर होंगे वो भी कम होंगे, इस वजह से हमें ईजिली दिखाई दे जाता है, ठीक है। So that's all for today, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope you all like it. If you like you can like and subscribe to my channel. Bye bye everyone, thanks for joining.